आपको याद दिला रहा हूँ, 25, 26, 27 अक्टूबर हमारा राश्रवादियों का महा कुम्ब जिसमें हम हिंदू एकोसिस्टम का निर्मान करेंगे उसके लिए हमारा जो क्राउट फर्डिंग चल रहा है, वो अत्यंत सफल है, आप लोगों की अनुकमपा से 63 प्रतिशत उसमें अभी योगदान आ गया है आप सभी से अनुरोध है, प्रपए इस योगदान को सीगरिशत प्रतिशत करें इसके लिए या टो QR स्कान कर लें या फिर डिस्क्रिप्शिन में जाके लिंक को क्लिक कर लें नमस्ते आप सभी से अनुरोध है कि क्रपया हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें जाती जनकरना जो है वो बड़ा प्रसिद्ध और बड़ा ही लोक पर यह विशे आजकल हो रहा है विशेशकर इंडी अलाइंस वालों द्वारा और उसके उपर लगातार प्रहार किये जा रहे हैं हमारे योगी आदितिनात द्वारा और आशरी की बात है कि जो शीर से नित्र तो है बारती जनता पार्टी का वो इसके उपर मूं कदर्शक बना हुआ है तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्थिती बन रही है लेकिन बीच में भी जो प्रशांत किशोर ने इसको जो टैकल किया और जो इसको सुनाया उसके बारे में थोड़ा सोच विचार करने की आवशक्ता है क्योंकि जाती जनकरणा से अक्षिकार आप क्या अचीव कर लेंगे ये प्रशांत किशोर यही कह रहे है कि जाती जनकरणा तो यहां प्यार में पूर्ण हो चुकी है क्या इससे गरीबी हड़ गई क्या इससे किसी प्रकार का कोई लाब किसी को मिल गया ग्रूमिल भी नहीं सकता क्योंकि आप जाती जन्गनदा कराओगे तो जो जाती एक ग्रूप जो है जिनोंने जाती ओपर अभी अधिकार कर रखा है वे तो परसंद नहीं होंगे किसी भी तरह से आप देखिए जाती जन्गनदा की बात कौन कर रहा है जहाती है जनलना की बात जो है वो मुख्यतर आहुल गादी कर रहे है और कभी-कभी उनके स्वर में स्वर जो है वो अकहलेश यादो मिला देते हैं लेकिन कभी-कभी ही मिलाते हैं क्योंकि अकहलेश यादो को भी पता है और तेजस्वी यादो को भी पता है यदि यह हुआ तो जो उनका एकाधिकार इस समय है पूरे के पूरे जो रिजर्वेशन की पाई है वो आपको मैं बताओं कि OBC का यदि आपको उग्जामपल ले ले तो उत्तर प्रदेश में जो लगबख 27 प्रतिशत अरक्षन वाला जो भाग है वो पूरा का पूरा यादवों और कुर्मियों में बढ़ जाता है को छोटा मोटा जो है वो कुछ अन्य को भी मिल जाता है तो मिल जाता है लेकिन बाकी जो बड़े बड़े जो आपकी ग्रूप्स है जो निशाद है राजबर है मला है दोगी है पुछवा है मौया है इनको कुछ नहीं गलता थोड़ा बहुत कोई चिंदी वाला बस इसी तरह से उदारन देने ये दि बिहार का तो बिहार में भी जो बड़ा से बड़ा चंक है ओगी सी के अरच्छन का अलाकि वहां तो वर्गी करन कर दिया गया वर्गी करन कर दिया गया ओगी सी का तो उससे जो है जो अती पिछड़ा वाले जो जलित है अती पिछड़ा वाले जो ओगी सी है उनको यहां हिस्सा मिल जाता है अब इसको जो है वो उपवरगी करन किये बिना मतलब बड़ी अजीब सी स्थिती है कि यही पार्टियां जो यह कह रही है कि जाती जनकनदा कराईए वही पार्टियां खड़े होकर उपवरगी करन का विरोध भी कर रही है अब बिना उपवरगी करन किये हुए आपको जातियों में किस परकार से आपको जो बात करते हैं सोशल जस्टिस की सामाजिक नियाए की वो कैसे होगा उदाहरण उदाहरण सबसे बड़ा है करनाटका करनाटका में जब 2013 से 2018 तक सरकार थी उसमें जातिय जनगर्णा करा ली गई थी लेकिन जातिये जनगर्णा करने के बाद में हिम्मत नहीं होई कांग्रेस पार्टी की आज तक हिम्मत नहीं होई क्योंकि अब ये 2013 से 2018 2018 वे भी जो है इनोंने बैक डोर से सरकार तो जोई नहीं कर ली थी अब इनकी पूरी सरकार है और अच्छे बहुमत के साथ सरकार है एक सो पाइते सीटे जीत के आए हुए लेकिन हिम्मत नहीं हो रही क्यों नहीं हो रही क्योंकि सब पता है कि ये जो जाती है जन्यादा माला मामला इससे कुछ नहीं होना है उल्टे जो influential जातियां है यानि वुकालिगा और लिंगायत ये यदि रुष्ट हो गई तो इनका बंटा धार हो जाएगा पिछली बार भी ये लिंगायत वोटों के कारण ही लिंगायत वोटों के जो अरुची हुई थोड़ी सी बीजेपी के उसी के वज़े से आये थे पूरा का पूरा जो ये नरेटिव चला हुआ है ये है oppressor versus oppressed ये जो binary है ये पूरी तरह से मार्क्सिस्ट वाला बनाई हुई है बारत में कभी भी ये oppressor versus oppressed की binary थी ही नहीं अधिकतर जो कुटीर उद्योग थे और मुखे तरह कुटीर उद्योग ही हुआ करते थे वह से कुटीर उद्योग जितने भी थे वो सारे के सारे जिनको आजकर जो है वो ओवी सी कहा जाता है इनी के हाथ में थे और दूसरों का भी जो है सबके अपने नहीं है कि भई शुद्रों का नरसंगार हुआ हो या दलितों का कोई नरसंगार हुआ हो एक नहीं है एक इंस्टिंस नहीं है कहीं भी जो कुछ है वो बाद में आपको जब दिखाई पड़ती है कब अंग्रेजों के आने के बाद जब उन्होंने ये narrative आरंब किये और दमन किया गया ये सब जब नाटक शुरू किया इन्होंने अठारवी शताबदी से तब से आपने देखा कि कहीं कहीं इस प्रकार की बाते होई वैसे भी उसमें भी कहीं कोई ऐसा कोई बड़ा आपको कोई भी इंस्टिंस नहीं मिलता याने कि मेजों के आने के बाद भी त इसा भी माकोने गाओं में पेश्वाओं को महरों नहरा दिया लीजीए सब अब इन में से एक महार यूनिट थी इनकी बाकी एक और मिक्स्ट यूनिट थी अग्रेज थे उसमें आफिसर सरे के सारे अग्रेज थे वो अग्रेजों की एक सेना थी अच्छा और पेश्वाओं की सेना क्या थी पेश्वाओं की सेना जो थी वो आपके जो मर्सेनरीज होते हैं बृत्य सैनिक जिनको बोलते हैं किराए के बाड़े के सैनिक वो अरब थे अरब मुस्लिम अब आज तक यह सपश्ट नहीं हो पाया है कि गधि यूनिट वर्सिस माना जाये तो अरब वर्सिस महार माना जा सकता है और अगर शासक वर्सिस शासक माना जाये तो पेशवा वर्सस अंग्रेज माना जा सकता है यह कैसे हो सकता है एक तरफ तो जो लड़ने वाली जो एक यूनिट भी यूनिट भी नहीं थी एक कमपनी थी तो उसे एक कमपनी को मतलब पूरी यूनिट थी उसमें से एक कमपनी थी महार की तो वो एक कंपनी जो है वो एक तरफ तो वो एक कंपनी ले लो और दूसरी तरफ पूरा शासक ले लो लेकिन जो शासक की सेना थी उसको मतलो अगर आप कहते हो कि महार ने पेश्वा को रहा है भाई या महार ने मुस्लिम को रहा है महार वर्सिस मुष्रिव को नहीं करते हैं सच बात तो यह है कि अंबेडकर वादियों को डॉक्टर अंबेडकर से कोई लेना देना नहीं है कि अप्टर अंबेडकर ने स्वयम अपने रचनाओं में इस पश्ट लिखा है कि मनु जो थे वह ब्रामन नहीं थे एक बात दूसरी बात दूसरी नहीं कहा कि ब्रामनों की कभी इस्तिति यह थी नहीं कि वह अपनी जो सामाजिक विवस्ता जो कह रहे हैं वह स्वयम लागू कर पाएं क्योंकि वो तो शिक्षक वर्ग था मुख्य रोप से शासक वर्ग वो था ही नहीं अधिकतर केसिज में और जिसको ओवी सी कहते हैं आप यह जानिए कि पानसो पैसट लगबग रियास्तें जो विले होई थी उसमें से 75% से अधिक वे थी उनके रूलर्स वो थे जिनें आज की डेट में OVC कहा जाता है इसलिए मैं कहता हूँ कि अमबेडकर वादियों को अमबेडकर से कोई लेना देना नहीं है उनको सिर्फ गरणा फैलानी है इसी तरह से जो नवबध हैं उनको भगवान बुद्द से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि भगवान अब्द में हिंसा ही दिखाई पड़ती है इसलिए जो पूरा जाती गरणा का नाटक है ये केवल और केवल इसलिए है किसी तरह से आपस में बिढ़ाया जा सके इसका कोई अर्थ नहीं निकलना इससे कुछ मिल नहीं सकता क्योंकि इसके आधार पर आप 50% की जो सीमा है उस इसरी तरह कहता है कि वो बदल देगा और 50% की लिमिट को ब्रीच कर देगा तो कैसे ब्रीच कर देगा उसके लिए तो तो तेरे को समधान खतम करना पड़ेगा और बिल्कुल इस प्ष्ट है कि जो भी आपको रिजर्वेशन दिया जाता है वो एक अपवाद के रूप में दिया जाता है यही डॉक्टर अम्बेड कर ने कहा था कि यह रिजरुवेशन जो है वो अपवाद होगा लेकिन वही वाली बात अम्बेड कर वाजियों को अम्बेड कर से कोई लिना देना नहीं और राहूल गादी को भी डॉक्टर अम्बेड कर से कोई लिना देना नहीं अंतता है ये तो कॉंग्रेसी थी जिसने पूरी की पूरी अम्बेड कर की लगएसी का द Surprise किया था इसको तो जो जाती जंड़्षिड़ना का जो तलिस्म है इसको यदि कोई निपटा रहा है तो योगियाद इतना तिर निपटा रहे है मटेंगे तो कटेंगे एक रहेंगे तो नेक रहेंगे पिर कह दिया कि मैं ये तो इंडी वालों में इनके समाजवादियों में जिन्ना की आत्मा आ गई है माटने वाली बात आई तो जिन्ना की आत्मा आ गई है और यह भी कह दिया कि लाल टोपी वाले काले काम करते थे हर तरह से यदि आपको इस जाती जनगणना वाले नरेटिव को आपको डिफीट करना है तो आपको उसे योगी बाबा की तरह हेड आन लेना पड़ेगा ये छुप छुप के काम करने से नहीं चलेगा जैहिन जैवारत बंदे मातर जैवारत बंदे मातर